Hello students, welcome back to your own channel Treasure of knowledge. Students, आज इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं English grammar का प्रैक्टिस सेट। जी स्टूडेंट्स, आज मैं आपको English grammar के ऐसे कुछ 20 क्वेश्चंस बताने वाला हूं जो कि आपके सारे ही एग्जाम्स में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं। जी स्टूडेंट्स, आपके जो भी एग्जाम्स होने वाले हैं, चाहे आपके टर्मिनल एग्जाम हो, उसके बाद half yearly exam, pre board exam या फिर बोर्ड एग्जाम हो, और या फिर जो भी कुछ आपके टेस्ट होने वाले हैं, उन सारी टेस्ट में और एग्जाम्स में इस तरह से ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मोस्टली एग्जाम्स में ऐसे ही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, हो सकता है इनमें से ही कुछ क्वेश्चंस पूछे जाएं। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं कीजिएगा, वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आज की वीडियो है आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज हम कवर करने वाले हैं English grammar को। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, जैसे कि सेक्शन सी grammar का पोर्शन है, हम इसको फिल कवर करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे, फिल इन द ब्लैंक्स है। तो मैं वन बाय वन सारे क्वेश्चंस को आपको रीड करता जाऊंगा और आपको एक्सप्लेन कराता जाऊंगा, साथ में आंसर भी बताता जाऊंगा। हाँ, वीडियो को कंटिन्यू रखने से पहले मैं आपसे एक बात और बोलना चाहूँगा कि आप वीडियो को पॉज करके खुद भी आप आंसर को गेस कर सकते हैं या फिर कमेंट्स बॉक्स में जाकर मुझे कमेंट्स करके आंसर बता सकते हैं, जिससे कि आप भी अपनी grammar के लेवल को चेक कर सकते हैं कि आपके grammar का लेवल कितना है, कितने आंसर्स आपसे खुद से बने, कितने आंसर आपने खुद से करे। ठीक है, तो आप भी आंसर साथ में देते जाइएगा। ठीक है, चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। देखिए स्टूडेंट, क्वेश्चन फर्स्ट है, यहाँ पर कहा जा रहा है I have seen blank space places. Option आपके सामने है मच और मेनी। अब आपको राइट आंसर बता देना है, मच है या मेनी है। तो I have seen blank space places. अब देखिए स्टूडेंट्स, आंसर मैं आपको बता देता हूँ, एक्सप्लेन कराता हूँ उसका जो राइट आंसर होगा क्या होगा। सबसे पहले यहाँ पर देखिए I have seen मैं देख चुका हूँ, और ये प्लेसेस, प्लेसेस क्या है, एक प्लूरल वर्ड है। क्या है, प्लूरल वर्ड है, काउंटेबल स्थान। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा many. I have seen many places, मैं बहुत सारे या मैं कई स्थानों को देख चुका हूँ। तो मेनी यूज़ होगा यहाँ पर, क्योंकि प्लेसेस को काउंट किया जाता है, प्लेस की प्लूरल फॉर्म है प्लेसेस। ठीक है, तो प्लेस की प्लूरल फॉर्म होती है प्लेस, तो प्लेस मतलब एक स्थान और इसमें लगा दिया एस, तो ये बन गया है प्लेसेस। ठीक है, इसलिए ये हो गया है प्लूरल, और प्लूरल काउंटेबल नाउन के बिफोर हम यूज़ करते हैं मेनी का, सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन के बिफोर यूज़ किया जाता है मच का, इसलिए इसका जो राइट आंसर होगा वो राइट आंसर होगा स्टूडेंट्स मेनी। ठीक है, याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, I have seen many places. चलिए जल्दी से बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन हमारा सेकंड है, the boy blank space the bird catch, catches catch. देखिए ऑप्शन आपके सामने कैच और सेकंड में कैचेस और थर्ड में कैच। तो देखिए ये कैच है, ये तो स्पेलिंग रॉन्ग है, तो ये तो बिल्कुल कहीं से कहीं तक नहीं आएगा, क्योंकि सी ए टी सी एच में ई एस लगाया जाता है, डायरेक्ट एस नहीं लगता है। अब कैच हो सकता है या फिर कैचेस हो सकता है। चलिए इनमें कंपेयर कर लेते हैं, देख लेते हैं इसका राइट आंसर क्या हो सकता है। अब यहाँ पर आप देखिए सब्जेक्ट क्या है, द बॉय है, बॉयज़ नहीं है, द बॉय है, मतलब कि सब्जेक्ट यहाँ पर सिंगुलर है, तो राइट आंसर क्या होगा आप भी गेस कर सकते हैं। जी हाँ, बिल्कुल आपने सही गेस किया, कैचेस होगा, क्योंकि सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ वर्ब में एस एस आई एस का यूज़ किया जाता है, जो कि हमने प्रेजेंट इंडेफिनिट में पढ़ा है। एक बार फिर से हम टेंस की सीरीज लाने वाले हैं, उसमें भी हम फिर से डबल से समझेंगे। The boy catches the bird, तो राइट आंसर होगा इसका कैचेस। ठीक है स्टूडेंट्स, चलो आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड। थर्ड वाला जो क्वेश्चन है मोस्टली एग्जाम्स में पूछा गया है। जी स्टूडेंट्स, आप कितने भी एग्जाम्स को उठाकर देख लेंगे, ज़्यादातर एग्जाम्स में क्लास टेंथ और ट्वेल्थ में ये क्वेश्चन आता है।
Blank space knowledge is dangerous thing. Option आपके सामने अ लिटिल, लिटिल, फ्यू। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर मैं आपको बता दूँ इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा a little. A little knowledge is a dangerous thing, मतलब कि थोड़ा बहुत ज्ञान, थोड़ा बहुत ज्ञान बहुत ही खतरनाक होता है। तो a little knowledge is a dangerous thing, तो यहाँ पे अ लिटिल आएगा। फ्यू तो कहीं से कहीं तक नहीं आएगा क्योंकि नॉलेज है सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन में आता है, तो नॉलेज के पहले little, a little, the little हो सकता है, तो इसमें अ लिटिल आएगा और फ्यू तो प्लूरल के साथ आता है, ठीक है। चलिए स्टूडेंट आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। क्वेश्चन फोर है, ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा स्टूडेंट्स, अभी मैं स्टार्टिंग में आपको एक्सप्लेन करा रहा हूँ इसलिए थोड़ा सा टाइम लग रहा है, लेकिन वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको ये थिंक नहीं करना कि वीडियो थोड़ा सा लंबा खिंच रहा है, लेकिन वीडियो आपके काम का है, इसलिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि आपके सारे डाउट्स क्लियर होने वाले हैं। I think it blank space rain today, option may, might, can't. तो देखिए मैं आपको बता दूं इसका राइट आंसर क्या होगा, मे होगा। I think it may rain today, possibility बताई जा रही है और पॉसिबिलिटी के लिए हम मे का यूज़ करेंगे, तो यहाँ पर I think it may rain today, इसका राइट आंसर होगा मे, ठीक है स्टूडेंट्स। चलिए आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। क्वेश्चन नंबर फाइव ये रहा आपके सामने। Question number five, there are blank precious books in the library, much, any, some. अब देखिए इसमें राइट आंसर क्या हो सकता है। सबसे पहली बात तो मच नहीं होगा, क्यों नहीं होगा, अभी मैंने बताया था मच का यूज़ किया जाता है सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन के बिफोर, और यहाँ पर जो सब्जेक्ट है मतलब यहाँ पर बुक्स वाली बात चली है जो कि प्लूरल काउंटेबल नाउन है, नहीं आएगा। अब एनी और सब में देखते हैं, देखिए एनी भी नहीं होगा क्योंकि एनी का यूज़ किया जाता है निगेटिव और इंटेरोगेटिव सेंटेंस में। जी स्टूडेंट्स, नेगेटिव और इंटेरोगेटिव सेंटेंस में एनी आता है, तो अब क्या बचा भाई, सम बचा, सम इसका राइट आंसर होगा। There are some precious books in the library, library में कुछ कीमती पुस्तकें हैं। तो स्टूडेंट इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका some. There are some precious books in the library, library में कुछ कीमती पुस्तकें हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन हमारा सिक्स है, my brother is blank engineer. Article बहुत ही आसान है, ए एन द है, तो इंजीनियर है तो इंजीनियर में साउंड देख लीजिए किस चीज़ का आ रहा है, ई का साउंड आ रहा है जो कि एक वाउल साउंड दे रहा है, तो एन लगेगा, ठीक है। My brother is an engineer, ठीक है, my brother is an engineer, मतलब कि वाउल साउंड हो तो हमें एन का यूज़ करना होता है, जो कि ई का साउंड दे रहा है ना, ई साउंड दे रहा है, इंजीनियर एन आएगा। Did you buy blank sugar from the shop, any और सम। तो देखिए स्टूडेंट इंटरोगेटिव सेंटेंस से क्वेश्चन मार्क आया है, मैंने अभी अभी आपको बताया था, रिसेंटली आपको बताया था कि एनी का यूज निगेटिव और इंटरोगेटिव सेंटेंस में किया जाता है, तो यहाँ पर राइट आंसर होगा any. Did you buy any sugar from the shop, तो एनी आएगा क्योंकि सेंटेंस इंटरोगेटिव है जो कि हेल्पिंग वर्ब से स्टार्ट हुआ है। चलिए क्वेश्चन नंबर एट की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाते हैं जल्दी से। क्वेश्चन नंबर एट आपका ये रहा, ठीक है। क्वेश्चन एट थोड़ा सा मैं इसको सेट कर लेता हूँ, ये मैं इसको यूँ कर लेता हूँ, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर हमारा एट ये रहा, ये रहा एट वाला। I don't like blank of them either neither, इसको आइदर और नाइदर भी बोला जाता है, ठीक है। तो आई डोंट लाइक, तो इसका राइट आंसर होगा either. I don't like either of them, क्यों? देखिए क्योंकि सेंटेंस निगेटिव है ना, निगेटिव है इसलिए ईदर आएगा, क्योंकि नीदर के साथ नॉट नहीं आता, क्योंकि नीदर का मतलब तो खुद नहीं होता है, तो नीदर में नॉट इंक्लूड होता है, तो इसलिए नीदर के साथ डबल नॉट नहीं आएगा, इसलिए राइट आंसर होगा I don't like either of them, मैं उन दोनों में से किसी को भी पसंद नहीं करता या फिर नहीं करती, राइट आंसर होगा ईदर।
नाइन वाला है you blank space stop smoking, you stop smoking, तो इसका राइट आंसर होगा must, you must stop smoking, मतलब कि एडवाइस दी जा रही है, कहा जा रहा है कि आपको स्मोकिंग करना स्टॉप कर देना चाहिए, तो यहाँ पे आएगा must, ji you must stop smoking. Question 10, we are going blank space a match today. Option आपके सामने है, प्ले है, आप देख सकते हैं ऑप्शन प्लेइंग है, टू प्ले है, प्लेड है। देखिए we are going, going use हो गया तो इसके बाद अब आपका यूज होगा टू प्ले, इन्फिनिटिव, तो यहाँ पे आएगा to play. Okay, double verb आ जाए तो सेकेंड वाली जो वर्ब होती है वो टू के साथ यूज होती है, ठीक है। We are going to play a match today, तो टू प्ले इसका राइट आंसर होगा। अब बचता है क्वेश्चन नंबर हमारा 10 हो गया ना, 11 पे आ जाते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 11, इसको थोड़ा सा मैं जूम कर देता हूँ, ठीक है स्टूडेंट्स। हाँ, वीडियो को लाइक कर देना, वीडियो थोड़ा सा बड़ा ज़रूर हुआ लेकिन वीडियो आपके बहुत ज़्यादा काम का है। इस तरह के और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और फिलहाल वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 11 के बारे में। तो स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर 11 है, my friend lives blank space New Delhi, in at into. Okay, preposition पूछे गए इन एट इन टू, आप भी गेस कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स का राइट आंसर होगा in. My friend lives in New Delhi, मेरा दोस्त जो है वो न्यू दिल्ली में रहता है। देखिए बिग सिटीज़ के बिफोर, कंट्री के बिफोर हम इनका यूज़ करते हैं। न्यू दिल्ली जो कि भारत की कैपिटल भी है, तो इसके बिफोर इनका यूज़ आएगा। My friend lives in New Delhi. Question 12, work hard lest you blank space fail, would could should. तो स्टूडेंट्स इसका राइट आंसर आप भी गेस कर सकते हैं। चलिए मैं आपको बता देता हूँ, इसका राइट आंसर बनेगा शुड। वर्क हार्ड लेस्ट अगर आ जाए ना लेस्ट, तो लेस्ट के साथ शुड का यूज़ किया जाता है क्योंकि ये इसका पेयर है, याद रखिएगा। इसका मतलब होता है कहीं ऐसा ना हो, work hard lest you should fail, कठिन परिश्रम करो कहीं ऐसा ना हो कि आप फेल हो जाएं। तो लेस्ट आएगा सेंटेंस में तो शुड ज़रूर आएगा। Ram prefers milk blank space tea, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा परीक्षाओं में पूछा गया है। राम प्रेफर्स मिल्क, प्रेफर्स आ गया मिल्क, तो इसके साथ आएगा टू आएगा, देन नहीं आएगा। Ram prefers milk to tea. Okay, तो यहाँ पे राइट आंसर होगा टू। याद रखिए प्रेफर्स के साथ टू का यूज़ किया जाता है, देन का नहीं आता है। क्वेश्चन नंबर 14 पर आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 14 है, तो क्वेश्चन नंबर 14 में आपसे पूछा गया है Mister David is blank space European, a an the article है, बहुत ईजी है देखिए, लेकिन समझ लेना ये जो यूरोपियन लिखा है ना, यूरोपियन में ई साइलेंट है, यू से साउंड आ रहा है जो कि कंसोनेंट साउंड दे रहा है, तो राइट आंसर आ आएगा। My Mister David is a European, Mister David is a European, an बिल्कुल नहीं आएगा, ई को देख के एन मत भर देना स्टूडेंट, ई को देखकर एन आप मत भर देना क्योंकि ई साइलेंट है, ई को आप अवॉइड कीजिए। उसके बाद जो स्टार्ट हो रहा है आपका वर्ड यू से स्टार्ट हो रहा है, उसको यूरोपियन बोला जाएगा और यूरोपियन या मतलब कंसोनेंट साउंड दे रहा है इसलिए आ आएगा। Mister David is a European, ठीक है ना स्टूडेंट्स, गुड इट। ओके, नाउ बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 15 के बारे में। ये रहा क्वेश्चन नंबर 15, आई हैव ब्लैंक friends, much में नहीं, ये तो अभी हमने आपको बताया था स्टार्टिंग से, अगर आप वीडियो ठीक से देख रहे हैं समझ रहे हैं तो आपको पता चल गया होगा। फ्रेंड्स काउंटेबल प्लूरल नाउन है तो मैनी लगा दीजिए, आई हैव मैनी फ्रेंड्स, ठीक है, प्लूरल काउंटेबल नाउन को फिर मैनी आएगा। Question 16, blank space Ramayana is a secret book, an the article है रामायण, रामायण के पहले तो भाई दा लगेगा ना, कोई भी रिलीजियस बुक्स के पहले, कोई भी एपिक्स के पहले, धर्म ग्रंथों के पहले, महाकाव्य के पहले दा का यूज़ किया जाता है, प्री डिफाइन रहता है तो यहाँ पे दा आएगा। Question number 17, my grandmother is hard blank space hearing. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन स्टूडेंट्स। क्वेश्चन नंबर 17, मैं आपको बता दूं माई ग्रैंड मदर इज हार्ड के साथ ऑफ आएगा, hard of hearing. Hard of hearing मतलब होता है डीफ, मतलब बहरा। My grandmother is hard of hearing, तो मेरी जो दादी माँ है वो हार्ड ऑफ हेयरिंग है, मतलब डीफ है। डीफ मतलब बहरा होता है, हार्ड ऑफ हेयरिंग का मतलब ही होता है बहरा। तो राइट आंसर इसका होगा ऑफ। क्वेश्चन 18, ठीक है student, question 18, blank space God bless you with a daughter can could may. तो देखिए किसी को आशीर्वाद देने के लिए, शुभकामनाएं देने के लिए और हम जो है मे का यूज़ करते हैं, तो इसका राइट आंसर होगा may, may God bless you. तो ब्लेसिंग करने के लिए भी मे का यूज़ किया जाता है, may God bless you. Okay, right answer इसका होगा may. Question number 19, the buildings है, द बिल्डिंग हैज़ blank down falling fallen fell. Present perfect का है, प्रेजेंट परफेक्ट वी थ्री का यूज़ होता है, फॉलन का यूज़ होगा, फॉलन मतलब प्रेजेंट परफेक्ट में वी थ्री आता है तो फॉलन वी थ्री है। The building has fallen down. Question आपका 20 जो कि लास्ट वाला क्वेश्चन है, ठीक है, लास्ट वाला क्वेश्चन है स्टूडेंट, लास्ट वाला क्वेश्चन है ये आपके सामने 20 नंबर का। He distributed sweets blank space children among between. देखिए चिल्ड्रन जो है प्लूरल है और प्लूरल के बिफोर यहाँ पे अमंग का यूज़ किया जाएगा। दो लोगों के लिए, टू पर्सन या टू थिंग्स के लिए हम बिटवीन का यूज़ करते हैं, प्री पोजिशन है, और अमंग का दो से ज़्यादा के लिए, मोर देन टू के लिए यूज़ किया जाता है, प्लूरल वर्ड के बिफोर भी अमंग का यूज़ किया जाता है। तो ही डिस्ट्रीब्यूटेड स्वीट्स अमंग चिल्ड्रन, मतलब कि उसने मिठाई को बच्चों के बीच में बांट दी, ओके, डिस्ट्रीब्यूट कर दी, अमंग इसका राइट आंसर होगा। ओके स्टूडेंट, तो इस तरह से 1 से लेके पूरे 20 क्वेश्चंस के आंसर मैंने आपको प्रोवाइड करा दिए हैं विथ एक्सप्लेनेशन। सारे क्वेश्चंस को मैंने आपको एक्सप्लेन भी करा दिया, डिटेल में एक्सप्लेन करा दिया, जो कि आपके grammar के पोर्शन से लिए गए थे। सारे क्वेश्चंस आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे। आने वाले जितने भी आपके एग्जाम्स हैं, टर्मिनल हो, हाफ ईयरली हो, प्री बोर्ड हो, चाहे बोर्ड एग्जाम हो, और आपके जितने भी टेस्ट हैं उन सब में इस तरह के क्वेश्चंस आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाले, बहुत ज़्यादा आपकी सपोर्ट, आपकी हेल्प करने वाले हैं। तो स्टूडेंट अब वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने सारे फ्रेंड्स को ज़्यादा ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, जिससे कि आपकी वजह से आपके दोस्तों की भी हेल्प हो सके, आपके दोस्तों को भी कुछ मदद मिल सके। और हाँ, यदि चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो स्टूडेंट्स अब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि आपके बोर्ड एग्जाम की तैयारी कराने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ज़रूरी है, जिससे कि जैसे भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूँगा, जैसे भी कोई न्यू नोटिफिकेशन आता है, न्यू अपडेट आता है, चाहे आपके जो टर्मिनल एग्जाम होते हैं उसका सॉल्यूशन हो, या फिर इसके अलावा आपके जो भी एग्जाम्स होते हैं उसकी तैयारी के लिए, आपकी स्पेशली english की तैयारी के लिए, लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना जरूरी है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, सो दैट आपको आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले टाइम पर मिलते रहे। अगर आपका कोई कमेंट से कोई कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर मुझसे कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। Thanks for watching.